नमस्कार दोस्तों, आज की हमारी कहानी एक अमीर औरत और एक गरीब बच्चे की कहानी है। बहुत ही ठंड का दिन था। एक छोटा बच्चा एक दुकान के बाहर नंगे पांव खड़ा था। वह ठंड से कांप रहा था और जूतों को खिड़की के बाहर से ही बड़ी आतुरता से देख रहा था। कुछ ही मिनटों बाद उस दुकान से एक धनी औरत निकली। औरत ने उस बच्चे को देखा। वह उसके पास गई और बोली, बच्चे, तुम इस खिड़की में से इतनी गंभीरता से क्या देख रहे हो? छोटे बच्चे ने जवाब दिया, मेरे पास कोई जूता नहीं है, इसलिए मैं भगवान से प्रार्थना कर रहा हूँ कि मुझे एक जोड़ी जूता दे दे। यह सुनकर वह औरत उस बच्चे को दुकान के अंदर ले गई और दुकानदार से पूछा, क्या उसे थोड़ा सा पानी मिल सकता है? दुकानदार कुछ ही मिनटों में कटोरा भर के पानी लेकर आया। फिर वह उस छोटे बच्चे को दुकान के बाहर ले गई। उस औरत ने छोटे बच्चे के हाथ पैर को साफ किया और सुखाया। फिर उसे लेकर जूते की दुकान के अंदर आई और दुकानदार से उस छोटे बच्चे के लिए जूता लाने के लिए कहा। उस औरत ने एक जोड़ी जूता खरीदकर उस बच्चे को पहना दिया और उसके सिर पर बड़े प्यार से सहलाते हुए पूछा, बच्चे, क्या तुम अब खुशी महसूस कर रहे हो? बच्चे ने बड़े ही प्यार से कहा, हाँ। फिर जैसे ही यह औरत जाने लगी, छोटे बच्चे ने उसका हाथ पकड़ लिया। आंखों में आंसू भरकर उस औरत से पूछा, क्या आप भगवान हो? यह सुनकर उस अमीर औरत ने बच्चे को गले लगा लिया। दोस्तों, जब भी हम में से किसी पर भी संकट पड़ता है तो भगवान हमारी सहायता के लिए किसी न किसी को जरूर भेजते हैं और किसी दूसरे की सहायता के लिए वे हमें भी चुन सकते हैं। ज़रूरत है हम हर परिस्थिति में भगवान पर अपना भरोसा या विश्वास बनाए
बनाए रखें। कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा तथा मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके मेरा प्रोत्साहन कीजिए। मिलती हूँ ऐसी ही एक नई और अनोखी कहानी के साथ। धन्यवाद।